हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है एक और नए शानदार वीडियो में। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि बिहार डीएलएड से एडमिट कार्ड से जुड़ी एक नया अपडेट क्या है। दोस्तों, इस अपडेट में मैं जो है ना, जिनका एप्लीकेशन नंबर पता नहीं है उनको एप्लीकेशन नंबर कैसे पता करना है, इसी टॉपिक में मैं चर्चा करूंगा। आप लोग अभी मेरे स्क्रीन पे देख सकते हैं, अभी जो है ना बीएसईबी यानी कि बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड के तरफ से मेरा एप्लीकेशन नंबर मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज में भेजा गया है। अब देखिए ये कैसे भेजा गया है, इसका प्रोसेस क्या है, मैं पूरी चर्चा करूंगा। सबसे पहले मैं चर्चा करता हूं कि बिहार डीएलएड का प्रवेश परीक्षा का एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है। जिनका एग्जाम 9 अप्रैल 2024 से पहले है उन लोगों का एडमिट कार्ड जो है ना वो डाउनलोड हो रहा है, लेकिन जिनका एग्जाम 9 अप्रैल 2024 के बाद है उनका एडमिट कार्ड जो है ना 5 अप्रैल से जो है डाउनलोड स्टार्ट होगा। तो जिनका एग्जाम अभी एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो रहा है उनका घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, उनका एग्जाम जो है वो लेट से होगा। अब देखिए इसमें जो है ना, इसमें दो प्रकार के कैंडिडेट्स आ जाते हैं, एक है 9 अप्रैल के बाद वाले और एक है 9 अप्रैल के पहले वाले। लेकिन इसमें एक प्रकार के ऐसे भी कैंडिडेट्स हैं जिनका एग्जाम हो सकता है कि 9 अप्रैल से पहले हो और उनका जो है ना एडमिट कार्ड मतलब कैसे डाउनलोड करें, उनके पास एप्लीकेशन नंबर ही ना हो। ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं मेरे पास मैसेज कर रहे हैं, वीडियो में कमेंट कर रहे हैं कि एप्लीकेशन नंबर पता करने का प्रोसेस बताइए, एप्लीकेशन नंबर पता करने का प्रोसेस बताइए। तो अभी आप लोग देख सकते हैं बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड के तरफ से मेरे पास मैसेज आया हुआ है। ये मैसेज है, प्रिय अभ्यर्थी डीएलएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2024, प्रिय रवि कुमार डीएलएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2024 के लिए आपका एप्लीकेशन आईडी, मेरा यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर लिखा हुआ है, और जो है ना कृपया इसे आगे की प्रक्रिया के लिए संरक्षित रखें। कि मेरे पास मैसेज गया, मतलब भेजा आया है कि ये आया है कि जो है ना मेरा एप्लीकेशन नंबर ये है, इसे अपने पास सेव रख लें ताकि भविष्य में ये आपका काम दे सके। अब देखिए ये जो है ये टुडे आया है, आज के डेट में आया है, दो बज के इक्यावन मिनट पे आया हुआ है, तीन बज के पचपन मिनट हो रहा है, यानी कि अभी जो टाइम है लगभग इसके आए हुए एक घंटा हो चुका है। ये कैसे आया है इस पे मैं चर्चा करूंगा। तो सबसे पहले ये जो मैसेज भेजे हैं हम इनका डिटेल्स खोल लेते हैं। तो यहाँ से हम कट करके और यहाँ पे जो है ना इसके ऊपर हम क्लिक करते हैं। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप लोग देख सकते हैं ये जो मैसेज है ना ये बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड के तरफ से आया हुआ है। इसका जो नंबर है वो nine one double five one nine double one nine four इसका मोबाइल नंबर है, जिस नंबर से ये मैसेज आया हुआ है। ये जो व्हाट्सएप है एजुकेशन का व्हाट्सएप है, यहाँ पे आप देख सकते हैं this is a business account, यानी कि ये बिजनेस अकाउंट है, मतलब नॉर्मल अकाउंट नहीं है। यहाँ पे बताया हुआ है कि the Bihar school examination board is establish for holding and conducting an examination at the end of the Secondary school stage for prescribing course for study for such as, यहाँ पे such examination and for carrying out such other subject and duties as may be consider necessary for the purpose as states in the act rules and regulation of the board. यानी कि जो है ना ये स्टेट के रूल एंड रेगुलेशन पे बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड जो है ना एग्जामिनेशन कंडक्ट कराता है, ये बताया हुआ है यहाँ पे। इससे आपको पता चल गया होगा कि ये जो वेबसाइट है ये ओरिजिनल है, मतलब वेबसाइट नहीं, ये जो व्हाट्सएप अकाउंट है ये ओरिजिनल है। यहाँ पे इसका एड्रेस भी लिखा हुआ है, Bihar school examination board, Buddha Marg, Fraser road, Patna, और इसका यहाँ पे पिन कोड लिखा हुआ है एट डबल जीरो फिर डबल जीरो वन। यहाँ पे ये इसका यहाँ पे ईमेल लिखा हुआ है इन्फो एट द रेट यहाँ पे B S C B live dot com, और यहाँ पे फिर यहाँ पे इसका वेबसाइट है शायद यहाँ पे B S C B live dot com. अब देखिए आपको क्या करना है ना कि जो नंबर आप मतलब डीएलएड का फॉर्म भरते टाइम पे दिए थे, अगर उस नंबर से आपका व्हाट्सएप अकाउंट है तो आपको कुछ नहीं करना है। लेकिन अगर उस नंबर से आपका व्हाट्सएप अकाउंट नहीं बना हुआ है तो सबसे पहले जो नंबर आप डीएलएड का फॉर्म भरते टाइम पे दिए थे उस नंबर से व्हाट्सएप अकाउंट बना लेना है। और व्हाट्सएप अकाउंट बनाने के बाद आपको अभी जो स्क्रीन पे नंबर दिख रहा है इक्यानवे पचपन उन्नीस ग्यारह चौरानवे, इस नंबर पे आपको मैसेज करना है कि हाय सर, मेरा नाम ये है और मेरा डेट ऑफ बर्थ ये है, मोबाइल नंबर ये है, ईमेल आईडी ये है, मेरा एप्लीकेशन नंबर भेजने की कृपा की जाए। ये किस नंबर से करना है तो रजिस्टर्ड नंबर से करना है। लेकिन जिनका व्हाट्सएप लॉगिन होगा उनके पास जो है ना एप्लीकेशन नंबर ऑलरेडी आ चुका होगा। जिनका एप्लीकेशन नंबर आ गया है उनको कुछ नहीं करना है, जिनको एप्लीकेशन नंबर पता नहीं है बस उन्हीं को इस नंबर पे मैसेज भेजना है। अब देखिए यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, मैं फिर से एक बार दिखा देता हूँ कि यहाँ पे जो मेरा एप्लीकेशन नंबर है बिना कोई मैसेज भेजे हुए मेरे पास भेजा गया है। इसका मतलब मेरा व्हाट्सएप जो है ना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से अकाउंट बना था, इसलिए मेरे पास भेजा गया है। तो उम्मीद है कि आज के इस वीडियो में आपको पता चल गया होगा कि जिन भी कैंडिडेट्स का डीएलएड प्रवेश परीक्षा के लिए एप्लीकेशन नंबर नहीं पता था, एडमिट कार्ड के लिए वो परेशान थे, उनका जो है ना सॉल्यूशन मिल चुका है। अगर मेरी दी हुई जानकारी आपको पसंद आता है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए एंड ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मैं आपसे विदा लेना चाहूँगा। तब तक आप लोग देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल FORM FILLUP kiknowledge। जय हिंद, जय भारत।